सर, डेंगू के कौन से पेशेंट्स को ज्यादा खतरा होता है कि उन्हें ब्लैक फंगस अटैक कर सकता है?
देखिए, सबसे पहले हमें यह समझना है कि सारे डेंगू के पेशेंट्स ब्लैक फंगस के रिस्क पे होते हैं, इसलिए आपको सतर्क रहना है कि कोई भी सिम्टम आए आप अपने डॉक्टर से मिले। डेंगू के लिए हमें यह समझना है कि डेंगू एक वायरस की बीमारी है। जैसे कोरोना या कोविड नाइनटीन एक वायरस की बीमारी है। एक इंसान को कोरोना हुआ, उसने खांसा छींका तो उसी हवा में दूसरे इंसान ने सांस ले ली, वो भी कोरोना से संक्रमित हो गया। ऐसे डेंगू एक वायरस की बीमारी है और ये जो बीमारी है ये मच्छरों के काटने से फैलती है। जैसे अगर एक इंसान को डेंगू हुआ, उसको एक स्पेशल तरह का मच्छर होता है जिसको हम कहते हैं एडीज इजिप्टी मच्छर। अगर उस मच्छर ने डेंगू के इंसान को काटा और उसने फिर एक नॉर्मल इंसान को या हेल्दी इंसान को काट लिया तो वो इंसान डेंगू से संक्रमित हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि डेंगू के सिम्टम्स क्या होते हैं। देखिए, डेंगू के सिंपल से सिम्टम्स आते हैं कि आपको फीवर होगा, बहुत सिर दर्द होगा, थ्रॉबिंग सिर दर्द जिसे हमें कहते हैं, आँखों के पीछे दर्द होता है, रेट्रो ऑर्बिटल पेन, मतलब आँखों के पीछे आपको दर्द फील होता है, ये एक टिपिकल सिम्टम है डेंगू का। बॉडी में दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है, ये बहुत टिपिकल सिम्टम है। इसको हम कहते हैं हड्डी तोड़ फीवर या हड्डी तोड़ दर्द, कि जब डेंगू होता है तो बॉडी के जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है। साथ ही साथ डेंगू में बॉडी में रैशेस भी आ सकते हैं। देखिए, ये प्रॉब्लम जो है ये मच्छर काटने के सात से दस दिन बाद शुरू होती है और ये करीब तीन से छह दिन तक रहती है, फिर इंसान ठीक हो जाता है। लेकिन कई बार आप सुनेंगे कि डेंगू का फीवर कॉम्प्लिकेट हो गया, प्लेटलेट्स कम हो गए, नाक से खून निकलना शुरू हो गया, मसूड़ों से खून निकलना शुरू हो गया, स्टूल्स में खून निकलना शुरू हो गया, तो ये डेंगू की कॉम्प्लिकेशंस है जिसको हम कहते हैं डेंगू हेमरेजिक फीवर या डेंगू शॉक सिंड्रोम, जहां पे पेशेंट की डेथ भी हो जाती है। हम लोग देख क्या रहे हैं कि जब पेशेंट डेंगू से रिकवर हो रहा है तो उसकी इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है, और जैसी इम्यूनिटी कम हो रही है और अगर ब्लैक फंगस के स्पोर्स हवा में होते हैं तो वो स्पोर्स पेशेंट की बॉडी में चले जाते हैं और पेशेंट को ब्लैक फंगस की इंफेक्शन हो रही है। देखिए, ब्लैक फंगस हमने पहले उन लोगों में देखते थे जिनकी इम्यूनिटी कम होती थी, जैसे कैंसर के पेशेंट्स हो गए, एच I V AIDS के पेशेंट हो गए, या जो स्टेरॉइड की दवाइयां खा रहे हैं। लेकिन हाल ही में हमने देखा कि जो कोरोना से पेशेंट रिकवर हो रहे हैं उनमें भी ब्लैक फंगस मिलना शुरू हो गया, और अब डेंगू के पेशेंट जो रिकवर हो रहे हैं दस पंद्रह दिन में उनके नाक से खून निकलना शुरू हुआ, चेहरे में सूजन आ गई, आंखों की रोशनी कम हो गई, और उन्होंने जब डॉक्टर को दिखाया, उनकी जांच हुई तो पता लगा कि डेंगू का एक सीक्वेंस आ गया है कॉम्प्लिकेशन, जिसको हम कहते हैं ब्लैक फंगस।
सर, रिसेंटली एक केस देखने में आया जिसमें पेशेंट को पहले डेंगू हुआ, उसके बाद फिर ब्लैक फंगस हो गया। इस तरह का ये पहला केस है, क्या है ये और क्या वजह मानी जाए इसकी?
देखिए, दो तीन केस इनफैक्ट सामने आए हैं। दिल्ली में एक अपोलो हॉस्पिटल में केस सामने आया है, साथ ही यूपी में चार पांच केसेस सामने आए हैं जहां पे पेशेंट डेंगू से रिकवर हो गया, लेकिन 15-20 दिन बाद उनको ब्लैक फंगस के सिम्टम्स आने शुरू हो गए और पेशेंट की नजर का लॉस हो गया, पेशेंट की आंख की रोशनी चली गई। देखिए, इसका एग्जैक्ट रीजन तो अभी भी रिसर्च में चल रहा है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि डेंगू की इंफेक्शन से पेशेंट की इम्यूनिटी जो है वो कम हो गई और जैसे ही इम्यूनिटी कम हुई ये एक फर्टाइल ग्राउंड बन गया कि ब्लैक फंगस की इंफेक्शन पेशेंट को हो गई और वो फंगस की इंफेक्शन नाक के जरिए होते हुए आंख तक पहुंच गई और पेशेंट की रोशनी चली गई। तो ऑफकोर्स पेशेंट तो अब रिकवर हो चुका है, लेकिन जो रोशनी आंख की चली गई वो परमानेंटली चली गई है, अब वो वापस नहीं आ सकती। इसीलिए हमें सावधान रहना है कि अगर आप डेंगू से संक्रमित हुए और डेंगू से ठीक भी हो गए, फिर भी आपको सावधान रहना है, आपको अपने सिम्टम्स को देखते रहना है। कहीं भी ऐसा हो कि चेहरे पे सूजन आ रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, नाक स्टफी स्टफी फील हो रहा है, नाक से खून निकल रहा है, रोशनी कम हो रही है, तो इमीडिएटली आपको अपने आंखों के डॉक्टर से या ईएनटी के डॉक्टर से मिलना चाहिए और आपको अपना चेकअप कराना चाहिए कि ऐसा तो नहीं है कि ब्लैक फंगस हो गया। देखिए, ब्लैक फंगस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जितनी जल्दी उसका इलाज किया जाएगा उतना ज्यादा आसान हो जाता है पेशेंट की जान बचाना और आंखों की रोशनी बचाना। देखिए, ब्लैक फंगस में हम लोग बात करते हैं कि पेशेंट की जान बचानी है, क्योंकि ब्लैक फंगस के पेशेंट्स में 50% मोर्टेलिटी होता है। अगर 100 लोगों को ब्लैक फंगस की प्रॉब्लम होगी तो 50 लोगों की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाएगी। इसलिए जितना जल्दी ये प्रॉब्लम डायग्नोज होगी उतना जल्दी इसका ट्रीटमेंट हो पाएगा, उतना जल्दी पेशेंट की जान और आंख की रोशनी बचाई जा सकती है।
सर, जैसे पहले देखा गया कि ब्लैक फंगस उनको अटैक कर रहा था जो कोविड पेशेंट थे, सिमिलरिटी क्या है यहाँ पे?
देखिए, अगेन ये अभी बहुत रेयर केस है और पहली बार ऐसा मिला है कि डेंगू के बाद ब्लैक फंगस हो गया है। कोविड में तो हमें समझ आता था कि जो डायबिटीज के पेशेंट है, जो मधुमेह के पेशेंट हैं, जिनकी शुगर बड़ी होती है, उन्होंने जब हाई डोज स्टेरॉइड लिया तो अनकंट्रोलेबली शुगर बढ़ गई और बॉडी की इम्यूनिटी कम हो गई, उसकी वजह से ब्लैक फंगस हो गया। लेकिन डेंगू में अभी भी रिसर्च चल रही है, अभी मियर स्पेकुलेशंस है, अलग-अलग थ्योरीज आगे बताई जा रही हैं, लेकिन एग्जैक्टली इसका रीजन क्या है अभी तक हमें नहीं पता। इस पे और रिसर्च और चर्चा चल रही है।
सर, पहले भी डेंगू था, तो क्या पहले भी डेंगू के पेशेंट्स को ब्लैक फंगस होता था? अगर अब सिर्फ हो रहा है तो उसका रीजन क्या होगा?
देखिए, एग्जैक्टली, तो पहले हमने डेंगू की ब्लैक फंगस वाली कॉम्प्लिकेशंस आज तक नहीं सुनी, होती भी थी तो बहुत ज्यादा हाईलाइट नहीं होती थी, लेकिन इस बार ये हाईलाइट इसलिए हो गया है क्योंकि लास्ट टाइम जब कोरोना के बाद ब्लैक फंगस आया था तो कई पेशेंट्स की डेथ हो गई ब्लैक फंगस की वजह से। इसलिए जब ये दोबारा आया है डेंगू के बाद तो डॉक्टर्स और पेशेंट्स बहुत सतर्क हैं कि कहीं ये उस तरह की प्रॉब्लम ना बन जाए कि कोरोना के बाद बार-बार पेशेंट्स को ब्लैक फंगस हो रहा है और पेशेंट्स की डेथ हो रही है।
सर आ, क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए?
देखिए, डेंगू की जो प्रॉब्लम है ये मच्छर के काटने से फैलती है, राइट। ऐसा नहीं है कि अगर डेंगू किसी के आपके सामने कोई इंसान बैठा है, उसको डेंगू है, आपने उसको छू लिया या उसने खांस दिया तो वो फैल गई। तो मच्छर को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। कैसे कंट्रोल करो? सबसे पहले तो मच्छर को पैदा ना होने दो। कैसे नहीं पैदा होने देंगे? अगर देखिए डेंगू का जो जो मच्छर है ना, एडीज इजिप्टी मच्छर, ये साफ पानी में पनपता है। जैसे कूलर के पानी में, गमले के पानी में, कहीं पानी साफ पानी इकट्ठा हो गया वहां पनपता है। तो सबसे पहले तो आपको मच्छरों को पनपने नहीं देना। कैसे नहीं पनपने देना? जहां पे साफ पानी है या तो उसको हटा दो, नहीं हटा पा रहे तो उसमें मिट्टी का तेल डाल दो। दूसरा यह है कि आपको बचाव करना है कि मच्छर आपको काटे नहीं। कैसे नहीं काटेगा? मॉस्किटो रिपेलेंट्स का यूज करिए। आजकल कई सारी क्रीम्स आ गई हैं, वो बॉडी पे लगा सकते हैं, पैचेस आ गए हैं, वो डिफ्यूजर्स आ गए हैं ऑल आउट की तरह की आपने लगाया, वो हवा में रिपेलेंट स्प्रे करते हैं। तो मच्छर को काटने नहीं देना। पूरे कपड़े पहन के रखिए कि अगर आपके पास रिपेलेंट भी नहीं है तो मच्छर आपको कम से कम काटे। देखिए, बाहर के देशों में, यूरोपियन और अमेरिकन देशों में डेंगू की वैक्सीन भी अवेलेबल है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में अभी डेंगू की वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। तो हमें मच्छरों को पैदा नहीं होने देना और काटने से रोकना है। लेकिन अगर आपको इस तरह के कोई भी सिम्टम्स आ रहे हैं, हेडेक हो रहा है, आंखों के पीछे दर्द हो रहा है, जोड़ों में दर्द हो रहा है, आपको नोजिया वॉमिटिंग हो रही है, दस्त हो रही है, डायरिया हो रहा है, बॉडी में रैशेज हो रहे हैं, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर मिलिए। वो आपके डेंगू के टेस्ट करेगा, उसमें कुछ ब्लड टेस्ट होंगे, कुछ एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट होंगे। और डेंगू अगर डायग्नोस होगा तो इसकी कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है। देखिए, जैसे अगर किसी को मलेरिया हो जाता है, टाइफॉइड हो जाता है, तो उसकी दवाइयां बनी हुई है। डेंगू की कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है। डेंगू का इलाज सपोर्टिव होता है कि अगर फीवर आ रहा है तो फीवर की दवाई दो, पैरासिटामोल। अगर बॉडी में प्रेशर कम हो रहा है, ब्लड प्रेशर कम हो रहा है, तो हम फ्लूइड्स देंगे या पेशेंट को बोलते हैं कि ज्यादा से ज्यादा फ्लूइड्स लो, पेशेंट को रेस्ट करना है। और यूजुअली पेशेंट चार से छह दिन या सात दिन में ठीक हो जाता है। बहुत लिमिटेड पेशेंट्स होते हैं जिनकी कॉम्प्लिकेशंस होती है।
नहीं, अगर किसी को डेंगू हो चुका है, वो उस स्टेज से ब्लैक फंगस तक ना पहुंचे, उसके लिए क्या प्रिकॉशंस?
राइट, तो डेंगू से जब आप कॉम्प्लीट, जब आपका डेंगू फीवर खत्म हो गया तो पेशेंट्स रिलैक्स हो जाते हैं कि हमारा फीवर वगैरह खत्म हो गया, अब हम बीमारी से दूर हो गए हैं। लेकिन आपको तब भी सतर्क रहना है, अपने आप को थोड़ा सा बचा के रखना है, मास्क पहन के रखिए ताकि अगर ब्लैक फंगस के स्पोर्स हों, हवा में स्पोर्स होते हैं, मिट्टी में स्पोर्स होते हैं, वो आपकी नाक तक ना पहुंचे। यूजुअली हम ऐसा देख रहे हैं कि डेंगू की रिकवरी के बाद पंद्रह से पच्चीस दिन के बीच में लोगों को ब्लैक फंगस हो रहा है। तो उस टाइम में आप और सतर्क रहिए। आपको कोई भी सिम्टम अगर आ रहा है, नाक सांस लेने में दिक्कत हो रही है, नाक स्टफी हो रही है, नाक से खून निकल रहा है, तो इमीडिएटली आप डॉक्टर से मिलिए और फटाफट अपना डायग्नोसिस करा के इलाज कराइए। इसमें डायग्नोसिस की बहुत इंपॉर्टेंस है।
जितना जल्दी ये बीमारी पकड़ी जाएगी उतना अच्छा इसका इलाज हो सकता है और उतना हम पेशेंट की नजर भी बचा सकते हैं और पेशेंट को डेथ होने से भी बचा सकते हैं।
मतलब ये भी है कि अगर आपने डेंगू के रिकवरी में इम्यूनिटी मेंटेन कर ली तो बहुत चांसेस कम है ब्लैक फंगस होने के।
हम्म।
अब इम्यूनिटी मेंटेन करने के लिए क्या खान पान रखना चाहिए?
राइट, देखिए देखिए ब्लैक फंगस बेसिकली इम्यूनिटी के कम होने की वजह से हो रहा है। और इम्यूनिटी कम क्यों हो रही है कि जब डेंगू की इन्फेक्शन हो रही है, बॉडी उसको फाइट कर रही है, तो बॉडी वीक हो जाती है। तो इम्यूनिटी अच्छी रखने के लिए अगर आपकी बॉडी ओवरऑल हेल्दी है तो आपकी इम्यूनिटी अच्छी है। कैसे हेल्दी रहना है? रेगुलर एक्सरसाइज करिए, अच्छा बैलेंस डाइट खाना खाइए, डाइट में प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होनी चाहिए, दाल हो गया या अगर आप सोया हो गया, अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो आप फिश खा सकते हैं, चिकन खा सकते हैं। रेगुलर एक्सरसाइजेस, बैड हैबिट्स जैसे स्मोकिंग हो गया, ड्रिंकिंग हो गया, एटलीस्ट इस फेज में जब आप डेंगू से रिकवर कर रहे हैं उसको अवॉइड करिए। घर का खाना खाइए, ज्यादा तेल या मिर्च वाला खाना नहीं खाइए, प्रॉपर रेस्ट करिए। तो इन सब चीजों से आपकी इम्यूनिटी मेंटेन रहेगी और आपकी प्रॉब्लम से बच सकते हैं।